C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-3, Aankadon ka Prabandhan, पृष्ठ बहत्तर। तीन दशमलव सात Maadhyak. हम देख चुके हैं कि कुछ स्थितियों में Aankganitiya Maadhya एक उपयुक्त केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक है तथा कुछ स्थितियों में Bahulak एक उपयुक्त केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक है। आइए अब एक अन्य उदाहरण देखें। सत्रह विद्यार्थियों के एक समूह पर विचार कीजिए जिनकी ऊंचाई सेंटीमीटर में निम्नलिखित हैं: एक सौ छह, एक सौ दस, एक सौ तेईस, एक सौ पच्चीस, एक सौ सत्रह, एक सौ बीस, एक सौ बारह, एक सौ पंद्रह, एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ पंद्रह, एक सौ दो, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह, एक सौ नौ, एक सौ पंद्रह, एक सौ एक। खेल की अध्यापिका कक्षा को ऐसे दो समूहों में इस तरह विभाजित करना चाहती है कि प्रत्येक समूह में विद्यार्थियों की संख्या बराबर हो तथा एक समूह में विद्यार्थियों की ऊंचाइयां एक विशेष ऊंचाई से कम हों और दूसरे समूह में विद्यार्थियों की ऊंचाइयां उस विशेष ऊंचाई से अधिक हों। वह ऐसा किस प्रकार करेगी? आइए उसके पास जो विभिन्न विकल्प हैं उन्हें देखें। एक, वह Maadhya ज्ञात कर सकती है। यह Maadhya है एक सौ छह जमा एक सौ दस जमा एक सौ तेईस जमा एक सौ पच्चीस जमा एक सौ सत्रह जमा एक सौ बीस जमा एक सौ बारह जमा एक सौ पंद्रह जमा एक सौ दस जमा एक सौ बीस जमा एक सौ पंद्रह जमा एक सौ दो जमा एक सौ पंद्रह जमा एक सौ पंद्रह जमा एक सौ नौ जमा एक सौ पंद्रह जमा एक सौ एक भाग सत्रह बराबर एक हजार नौ सौ तीस भाग सत्रह बराबर एक सौ तेरह दशमलव पाँच।
पृष्ठ तिहत्तर। अतः अध्यापिका कक्षा के विद्यार्थियों को यदि ऐसे दो समूहों में विभाजित करती है, जिनमें से एक समूह में माध्य ऊंचाई से कम ऊंचाई वाले विद्यार्थी हैं और दूसरे समूह में माध्य ऊंचाई से अधिक ऊंचाई वाले विद्यार्थी हैं, तब इन समूहों में विद्यार्थियों की संख्याएँ बराबर नहीं रहती हैं, क्योंकि एक समूह में सात सदस्य होंगे तथा दूसरे समूह में दस सदस्य होंगे। दो, उसके पास दूसरा विकल्प है कि वह Bahulak ज्ञात करे। सबसे अधिक बारंबारताओं वाला प्रेक्षण 115 सेंटीमीटर है और इसे Bahulak लिया जाएगा। Bahulak से नीचे वाले सात विद्यार्थी हैं तथा दस विद्यार्थी Bahulak के बराबर या उससे ऊपर हैं। अतः हम कक्षा के विद्यार्थियों को दो बराबर समूहों में विभाजित नहीं कर सकते। इसलिए आइए अब हम एक अन्य वैकल्पिक Pratinidhi Maan या केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक के बारे में सोचें। ऐसा करने के लिए हम पुनः दी हुई ऊंचाइयों सेंटीमीटर में को देखते हैं और इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित करते हैं। हम निम्नलिखित प्रेक्षण प्राप्त करते हैं। 101, 102, 106, 109, 110, 110, 112, 115, 115, 115, 115, 115, 117, 120, 120, 123, 125। इन आंकड़ों में मध्य मान यानी मिडल वैल्यू 115 है, क्योंकि ये विद्यार्थियों को दो बराबर समूहों में विभाजित करता है, जिनमें से प्रत्येक में आठ विद्यार्थी हैं। यह मान आंकड़ों का Maadhyak यानी मीडियन कहलाता है। Maadhyak उस मान को बताता है जो आंकड़ों के मध्य में स्थित होता है, उनको आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर, तथा आधे प्रेक्षण इससे अधिक मान वाले होते हैं और आधे प्रेक्षण इससे कम मान वाले होते हैं। खेल की अध्यापिका इस बीच वाले विद्यार्थी को इस खेल में निर्णायक यानी रेफरी बना सकती है।
यहाँ हम केवल उन स्थितियों को ही लेंगे जहाँ प्रेक्षणों की संख्या विषम है। इस प्रकार दिए गए आंकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने के बाद उनका बीचों बीच यानी मध्य वाला मान उनका Maadhyak होता है। ध्यान दीजिए कि सामान्यतः हमें Maadhyak और Bahulak के लिए एक ही मान नहीं मिलेगा। आइए कुछ उदाहरणों को देखें। उदाहरण सात, निम्नलिखित आंकड़ों का Maadhyak ज्ञात कीजिए। चौबीस, छत्तीस, छियालीस, सत्रह, अठारह, पच्चीस, पैंतीस। हल। आंकड़ों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर हमें प्राप्त होता है सत्रह, अठारह, चौबीस, पच्चीस, पैंतीस, छत्तीस, छियालीस। मध्य यानी बीच वाला प्रेक्षण Maadhyak होता है, अतः Maadhyak 25 है। प्रयास कीजिए। आपके एक मित्र ने दिए हुए आंकड़ों के Maadhyak और Bahulak ज्ञात किए। उस मित्र द्वारा की गई त्रुटि यदि कोई हो तो बताइए और सही कीजिए। पैंतीस, बत्तीस, पैंतीस, बयालीस, अड़तीस, बत्तीस, चौंतीस। Maadhyak बराबर बयालीस, Bahulak बराबर बत्तीस। प्रश्नावली तीन दशमलव दो। एक, Ganit की एक परीक्षा में पंद्रह विद्यार्थियों द्वारा पच्चीस में से प्राप्त किए गए अंक निम्नलिखित हैं। उन्नीस, पच्चीस, तेईस, बीस, नौ, बीस, पंद्रह, दस, पाँच, सोलह, पच्चीस, बीस, चौबीस, बारह, बीस। इन आंकड़ों के Bahulak और Maadhyak ज्ञात कीजिए। क्या ये समान हैं? पृष्ठ चौहत्तर। दो, एक क्रिकेट मैच में खिलाड़ियों द्वारा बनाए गए रन इस प्रकार हैं। छः, पंद्रह, एक सौ बीस, पचास, सौ, अस्सी, दस, पंद्रह, आठ, दस, पंद्रह। इन आंकड़ों के Maadhya, Bahulak और Maadhyak ज्ञात कीजिए। क्या ये तीनों समान हैं?
तीन, एक कक्षा के पंद्रह विद्यार्थियों के भार किलोग्राम में इस प्रकार हैं। अड़तीस, बयालीस, पैंतीस, सैंतीस, पैंतालीस, पचास, बत्तीस, तैंतालीस तैंतालीस, चालीस, छत्तीस, अड़तीस, तैंतालीस, अड़तीस, सैंतालीस। एक, इन आंकड़ों के Bahulak और Maadhyak ज्ञात कीजिए। दो, क्या इनके एक से अधिक Bahulak हैं? चार, निम्नलिखित आंकड़ों के Bahulak और Maadhyak ज्ञात कीजिए। तेरह, सोलह, बारह, चौदह, उन्नीस, बारह, चौदह, तेरह, चौदह। पाँच, बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य। एक, Bahulak आंकड़ों में से सदैव एक संख्या होता है। दो, Maadhya दिए हुए आंकड़ों में से एक संख्या हो सकता है। तीन, Maadhyak आंकड़ों में से सदैव एक संख्या होता है। चार, आंकड़ों छः, चार, तीन, आठ, नौ, बारह, तेरह, नौ का Maadhya नौ है। तीन दशमलव आठ, भिन्न उद्देश्य के साथ दंड आलेखों का प्रयोग। पिछले वर्ष हम देख चुके हैं कि किस प्रकार एकत्रित यानी संग्रहित की गई सूचनाओं को एक बारंबारता बंटन Sarani यानी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के रूप में पहले व्यवस्थित करके और फिर इन सूचनाओं को चित्रीय रूप में चित्रालेखों यानी पिक्टोग्राफ्स या दंड आलेखों यानी बार ग्राफ्स के रूप में निरूपित किया जाता है। आप इन दंड आलेखों को देख सकते हैं और इनके बारे में निष्कर्ष निकाल सकते हैं। आप इन दंड आलेखों के आधार पर सूचनाएँ भी प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरणार्थ, आप कह सकते हैं कि सबसे लंबा दंड यानी बार ही Bahulak है, यदि दंड बारंबारता निरूपित करता है। तीन दशमलव आठ दशमलव एक एक स्केल या Maapdand का चुनना।
हम जानते हैं कि दंड आलेख समान चौड़ाई के दंडों द्वारा संख्याओं यानी आंकड़ों का निरूपण है तथा दंडों की लंबाइयाँ बारंबारताओं और चुने गए स्केल पर निर्भर करती हैं। उदाहरणार्थ, एक दंड आलेख में जहाँ संख्याओं को इकाइयों में दर्शाना है, आलेख एक प्रेक्षण के लिए एक इकाई लंबाई निरूपित करता है और यदि उसे संख्याओं को दहाई या सैकड़ों में दर्शाना है तो एक इकाई लंबाई 10 या 100 प्रेक्षणों को निरूपित कर सकती है। निम्नलिखित उदाहरणों पर विचार कीजिए। उदाहरण आठ, छठी और सातवीं कक्षाओं के 200 विद्यार्थियों से उनके मनपसंद रंग का नाम बताने के लिए कहा गया ताकि यह निर्णय लिया जा सके कि उनके स्कूल के भवन का क्या रंग रखा जाए। इसके परिणाम निम्नलिखित Sarani में दर्शाए गए हैं। इन आंकड़ों को एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। मनपसंद रंग, विद्यार्थियों की संख्या, लाल तैंतालीस, हरा उन्नीस, नीला पचपन, पीला उनचास, नारंगी चौंतीस। पृष्ठ पिछहत्तर। इस दंडालेख की सहायता से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, कौन सा रंग सबसे अधिक पसंद किया जाता है और कौन सा रंग सबसे कम पसंद किया जाता है? दो, कुल कितने रंग हैं, वे क्या हैं? हल, एक उपयुक्त पैमाना दर्शाए अनुसार चुनिए। स्केल को शून्य से प्रारंभ कीजिए। आंकड़ों में सबसे बड़ा मान पचपन है, अतः स्केल को पचपन से कुछ अधिक, मान लीजिए साठ पर समाप्त करते हैं। अक्ष पर समान विभाजनों यानी डिविजन्स का प्रयोग कीजिए, जैसे कि दस की वृद्धियाँ। आप जानते हैं कि सभी दंड यानी बार्स शून्य और साठ के बीच स्थित होंगे। हम स्केल को इस प्रकार चुनेंगे ताकि शून्य और साठ के बीच की लंबाई न तो अधिक छोटी हो और न ही अधिक बड़ी हो। यहाँ हम एक इकाई बराबर दस विद्यार्थी लेते हैं। फिर हम आकृति में दर्शाए अनुसार दंड आलेख को खींचते और नामांकित करते हैं। दंड आलेख से हम निष्कर्ष निकालते हैं कि एक, नीला रंग सबसे मनपसंद रंग है, क्योंकि नीले रंग को निरूपित करने वाला दंड सबसे लंबा है।
दो, हरा रंग सबसे कम मनपसंद रंग है, क्योंकि हरे रंग को निरूपित करने वाला दंड सबसे छोटा है। तीन, यहाँ पाँच रंग हैं। ये हैं लाल, हरा, नीला, पीला और नारंगी। ये क्षैतिज अक्ष पर देखे जा सकते हैं। उदाहरण नौ। निम्नलिखित आंकड़े किसी कक्षा के छह विद्यार्थियों द्वारा 600 में से प्राप्त किए गए कुल अंकों को दर्शाते हैं। इन्हें एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। विद्यार्थी प्राप्तांक अजय 450, बाली 500, दीप्ति 300, फैयाज 360, गीतिका 400, हरि 540। हल। एक एक उपयुक्त स्केल चुनने के लिए हम 100 की वृद्धियाँ लेते हुए समान विभाजन अक्ष पर अंकित करते हैं। इस प्रकार एक इकाई 100 अंक निरूपित करेगी। यदि हम एक इकाई से 10 अंकों को निरूपित करें तो क्या कठिनाई होगी? पृष्ठ छिहत्तर। दो, अब आंकड़ों को दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। यहाँ एक दंड आलेख दर्शाया गया है जिसमें स्केल है एक इकाई बराबर सौ अंक। दोहरे दंड आलेख खींचना। आंकड़ों के निम्नलिखित दो समूहों पर विचार कीजिए जो दो नगरों आबेरदीन और मार्गेट में वर्ष के सभी बारह महीनों के लिए धूप रहने के औसत दैनिक घंटों को दर्शाते हैं। ये नगर दक्षिणी ध्रुव के निकट स्थित हैं और इसीलिए यहाँ प्रतिदिन धूप बहुत कम घंटों के लिए रहती है। मार्गेट में धूप के औसत घंटे जनवरी दो, फरवरी तीन एक बटा चार, मार्च चार, अप्रैल चार, मई सात तीन बटा चार, जून आठ, जुलाई सात एक बटा दो, अगस्त सात, सितंबर छः एक बटा चार, अक्टूबर छः, नवंबर चार, दिसंबर दो।
आबेरदीन में धूप के औसत घंटे जनवरी एक एक बटा दो, फरवरी तीन, मार्च तीन एक बटा दो, अप्रैल छः, मई पाँच एक बटा दो, जून छः एक बटा दो, जुलाई पाँच एक बटा दो, अगस्त पाँच, सितंबर चार एक बटा दो, अक्टूबर चार, नवंबर तीन, दिसंबर एक तीन बटा चार। इनके अलग अलग दंड आलेख खींचकर आप निम्नलिखित प्रकार के प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। एक, प्रत्येक नगर में किस महीने में अधिकतम धूप रहती है? या दो, प्रत्येक नगर में किस महीने में न्यूनतम धूप रहती है? परंतु एक विशेष महीने में किस नगर में धूप अधिक घंटों तक रहती है, जैसे प्रश्नों के उत्तर देने के लिए हमें दोनों नगरों के औसत धूप के घंटों की तुलना करने की आवश्यकता होगी। इसके लिए हम उन आलेखों को खींचना सीखेंगे जिन्हें दोहरे दंड आलेख यानी डबल बार ग्राफ्स कहा जाता है। इनमें दोनों नगरों की सूचना दंड आलेखों द्वारा साथ-साथ दी हुई होती हैं। पृष्ठ सतहत्तर, आकृति तीन दशमलव एक। उपरोक्त दंड आलेख यानी आकृति तीन दशमलव एक दोनों नगरों के औसत धूप के समय को दर्शाता है। इसमें प्रत्येक महीने के लिए हमारे पास दो दंड हैं, जिनकी ऊंचाइयाँ प्रत्येक नगर के औसत धूप के घंटों को दर्शाती हैं। इससे हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अप्रैल के महीने को छोड़कर अन्य सभी महीनों में मार्गेट में आबेरदीन की अपेक्षा धूप सदैव अधिक रहती है। आप इसी प्रकार का दंड आलेख अपने क्षेत्र या नगर के लिए भी बना सकते हैं। आइए एक और उदाहरण लें जो हमसे अधिक संबंधित है। उदाहरण दस। Ganit की अध्यापिका यह जानना चाहती है कि तिमाही परीक्षा के बाद उसके द्वारा पढ़ाई में अपनाई गई नई तकनीक का कोई प्रभाव पड़ा या नहीं। वह सबसे कमज़ोर पाँच बच्चों द्वारा तिमाही परीक्षा 25 में से और छह माही परीक्षा 25 में से में प्राप्त किए अंकों को लेती है जो इस प्रकार हैं। विद्यार्थी, तिमाही, छह माही। आशीष दस, पंद्रह, अरुण पंद्रह, अठारह, कविश बारह, सोलह, माया बीस, इक्कीस, रीता नौ, पंद्रह।
हल। पहले वह संलग्न आकृति में दर्शाए अनुसार एक दोहरा दंड आलेख यानी डबल बार ग्राफ खींचती है। दंडों को देखकर लगता है कि विद्यार्थियों के प्रदर्शन में बहुत सुधार हुआ है। अतः वह निर्णय लेती है कि उसे अपनी नई शिक्षण तकनीक जारी रखनी चाहिए। यहाँ इस उदाहरण के साथ एक दोहरा दंड आलेख दिया गया है, जिसमें विद्यार्थियों के प्राप्त अंकों की तुलना की गई है। स्केल एक इकाई बराबर पाँच अंक दिया गया है। पृष्ठ अठहत्तर। क्या आप कुछ अन्य स्थितियों के बारे में सोचते हैं जहाँ आप दोहरे दंड आलेखों का प्रयोग कर सकते हैं? प्रयास कीजिए। एक, दिया हुआ दंड आलेख आकृति तीन दशमलव दो विभिन्न कंपनियों द्वारा बनाई गई जल प्रतिरोधी यानी वाटर रेजिस्टेंट घड़ियों की जाँच के लिए किए गए एक सर्वेक्षण को दर्शाता है। इनमें से प्रत्येक कंपनी ने यह दावा किया कि उनकी घड़ियाँ जल प्रतिरोधी हैं। एक जाँच के बाद उपरोक्त परिणाम प्राप्त हुए हैं। ए, क्या आप प्रत्येक कंपनी के लिए रिसाव यानी लीक वाली घड़ियों की संख्या की जाँच की गई कुल घड़ियों की संख्या से भिन्न बना सकते हैं? बी, इसके आधार पर आप क्या बता सकते हैं कि किस कंपनी की घड़ियाँ बेहतर हैं? आकृति तीन दशमलव दो। इस आकृति में एक दोहरा दंड आलेख दिया गया है, जिसमें विभिन्न कंपनियों द्वारा बनाई गई जल प्रतिरोधी घड़ियों की जाँच के लिए किए गए सर्वेक्षण को दर्शाया गया है। स्केल एक इकाई बराबर दस घड़ियाँ। दो, वर्षों उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे और उन्नीस सौ अट्ठानवे में अंग्रेज़ी और हिंदी की पुस्तकों की बिक्री नीचे दी गई है। उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे। अंग्रेज़ी, हिंदी। तीन सौ पचास, पाँच सौ, चार सौ, पाँच सौ पच्चीस, चार सौ पचास, छः सौ, छः सौ बीस, छः सौ पचास। एक दोहरा दंड आलेख खींचिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए, किस वर्ष में दोनों भाषाओं की पुस्तकों की बिक्री का अंतर न्यूनतम था? बी, क्या आप कह सकते हैं कि अंग्रेज़ी की पुस्तकों की मांग में तेज़ी से वृद्धि हुई है? इसका औचित्य समझाइए।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्यपुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।